तो हाय गाइस आशीष here. दोस्तों, आज इस video में हम बात करने वाले हैं कि आप घर बैठे कैसे online अपने voter आईडी कार्ड में address यानी कि पता एक जगह से दूसरे जगह शिफ्ट कर सकते हो, वो भी बिल्कुल free में। तो गाइस, मान लो कि आप किसी एक शहर में रहते हो, मान लो कि आप औरंगाबाद शहर में रह रहे हो और आप उसी शहर में और आप औरंगाबाद शहर में ही एक जगह से दूसरे जगह जा रहे हो, मतलब कि आप एक जगह से दूसरे जगह खुद को शिफ्ट कर रहे हो, मतलब कि आप अपना असेंबली कंस्टिट्यूएंसी नहीं बदल रहे हो, यानी कि आप एक शहर से किसी दूसरे शहर में नहीं जा रहे हो, आप एक ही शहर में खुद को एक जगह से दूसरे जगह शिफ्ट कर रहे हो, तब आपको अपना address को चेंज करना है। तो गाइस, इसी के बारे में मैं आपको इस video में आज बताने वाला हूँ। तो गाइस, इस video को लास्ट तक देखना और अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना ताकि आपको इसी तरीके की वीडियोस मिलती रहे।
तो गाइज आपको voter card में address change कराने के लिए आपको सबसे पहले इस voter हेल्पलाइन वाले ऐप को डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद अगर आप इसे ओपन करोगे तो आपके सामने कुछ एक ऐसा इंटरफेस ओपन होकर आ जाएगा। तो गाइज अब अगर आप इस पेज में देखोगे तो यहाँ पर आपको voter card से रिलेटेड बहुत सारे सर्विसेज देखने को मिल जाएंगी। इन सारे सर्विसेज में से आपको सबसे फर्स्ट ऑप्शन voter रजिस्ट्रेशन वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करते हैं आपके सामने एक न्यू पेज ओपन होकर आ जाएगा। तो गाइज अब इस पेज में देखोगे तो यहाँ पर थर्ड ऑप्शन पे आपको देखने को मिलेगा shifting outside assembly constituency form number six. इसका मतलब ये है कि अगर आप एक राज्य से किसी दूसरे राज्य में जा रहे हो तब आपको अगर अपने voter card में अपना address shift करना है तब आपको third option shifting outside assembly constituency form number six को सेलेक्ट करना है। लेकिन गाइज हमें अपने voter card में जो address है उसे एक ही शहर में रहते हुए एक जगह से दूसरी जगह शिफ्ट कराना है। तो गाइज हमें option number four shifting within assembly constituency form eight A वाले ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। क्लिक करते ही हमारे सामने एक न्यू पेज ओपन होकर आ जाएगा। तो गाइज अब अगर आप इस पेज में देखोगे तो यहाँ पर नीचे में एक ऑप्शन दिया हुआ है let's start, उस ऑप्शन पर आपको क्लिक कर लेना है।
तो गाइस क्लिक करते हैं आपके सामने एक न्यू पेज ओपन होकर आ जाएगा। इस पेज में आपको आपसे आपका मोबाइल नंबर मांगा जाएगा, तो आपको गाइस अपना मोबाइल नंबर एंटर करना है। गाइस मोबाइल नंबर एंटर करते हैं आपके फ़ोन पर आपके अपने जो मोबाइल नंबर डाला उस पर एक ओटीपी जाएगा, आपको उस ओटीपी को डाल लेना है। ओटीपी डालने के बाद फिर आपको वेरीफाई वाले ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है।
तो गाइज वेरीफाई वाले ऑप्शन पर क्लिक करते ही आपके सामने एक न्यू पेज ओपन होकर आ जाएगा। यहाँ पर लिखा हुआ है do you already have voter ID number. इसका मतलब ये है कि आपके पास voter card है या नहीं। अगर है तो आपको first option yes I have voter ID number, अगर नहीं है तो आपको second option no I don't have voter ID number वाले ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। तो गाइज हमारे पास हमारा जो voter आईडी कार्ड है वो है, तो हमें first option yes I have voter ID number वाले ऑप्शन पर क्लिक करके नीचे में दिया हुआ नेक्स्ट ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। क्लिक करते हैं आपके सामने एक न्यू पेज ओपन होकर आ जाएगा। इस पेज में आपसे आपका voter आईडी नंबर मांगा जाएगा, यहाँ पर आपको अपना voter आईडी नंबर डाल लेना है।
तो गाइस वोटर आईडी नंबर डालने के बाद अब आपको नीचे में दिया हुआ है फेच डिटेल्स, उस ऑप्शन पर आपको क्लिक कर लेना है। तो गाइस क्लिक करते हैं आपके सामने कुछ एक ऐसा मैसेज शो होकर आ जाएगा। तो गाइस अगर आप इस मैसेज में देखोगे तो यहाँ पर लिखा हुआ है we have found this record for your enter voter ID, please click on proceed button. इसका मतलब ये है कि आपने जो भी वोटर आईडी नंबर डाला है वो हमारे रिकॉर्ड में फाउंड हो चुका है। अब आप नीचे में दिया हुआ प्रोसीड बटन पर क्लिक कर लें। तो गाइस प्रोसीड वाले बटन पर क्लिक करते हैं हमारे सामने एक न्यू पेज ओपन होकर आ जाएगा। अब इस पेज में आप अगर देखोगे तो यहाँ पर आपका जो भी वोटर आईडी कार्ड का जो भी डिटेल्स है वो आपके सामने आ जाएगा। इन सारे डिटेल्स को आपको अच्छी तरीके से देख लेना है और नीचे में दिया हुआ नेक्स्ट बटन पर क्लिक कर लेना है। क्लिक करते हैं आपके सामने एक न्यू पेज ओपन होकर आ जाएगा। तो गाइज न्यू पेज ओपन होने के बाद अगर आप यहाँ पर देखोगे तो यहाँ पर लिखा हुआ है एंटर योर करंट address. इसका मतलब ये है कि आपको यहाँ पर अपना करंट address डालना है, मतलब कि आप जहाँ से शिफ्ट होकर जहाँ पर गए हो वहाँ का जो address है आपको यहाँ पर वो address यहाँ पर डाल लेना है। तो गाइज सबसे फर्स्ट है है हाउस नंबर, तो आपको सबसे पहले में यहाँ पर हाउस नंबर डाल लेना है। तो गाइज हाउस नंबर डालने के बाद अब अगर आप नीचे में यहाँ पर देखोगे तो यहाँ पर लिखा हुआ है हाउस नंबर इन रीजनल। इसका मतलब ये है कि आप जैसे इस ऑप्शन पर क्लिक करोगे आपने जो भी हाउस नंबर डाला है वो आपके लोकल लैंग्वेज या फिर आपके रीजनल लैंग्वेज में चेंज होकर आ जाएगा। तो गाइज मान लीजिए कि रीजनल लैंग्वेज में चेंज होते ही आपका जो address है वो गलत हो गया, तो आप इसे एडिट भी कर सकते हो, जैसे कि मैं यहाँ पर अभी कर रहा हूँ, आप देख सकते हो। तो गाइज इसी तरीके से आप भी अपना address को जो रीजनल लैंग्वेज में चेंज होगा, मान लीजिएगा गलत हो जाए तो उसे आप चेंज कर सकते हो। तो गाइज हाउस नंबर डालने के बाद अब अगर आप नीचे में देखोगे तो यहाँ पर है स्ट्रीट, टाउन या विलेज, पोस्ट ऑफिस, इन सारे एड्रेसेस को पहले आपको अच्छे तरीके से डाल लेना है। तो गाइस सारे एड्रेसेस को डाल लेने के बाद अब अगर आप नीचे में देखोगे तो यहाँ पर लिखा हुआ है पिन कोड, यहाँ पर आपको अपना पिन कोड डाल लेना है। तो गाइस पिन कोड डालने के बाद अब अगर आप नीचे में देखोगे तो यहाँ पर लिखा हुआ है मोबाइल नंबर। आपका जो मोबाइल नंबर है वो यहाँ पर पहले से रजिस्टर्ड आपको मिलेगा, क्योंकि आपने फर्स्ट में ही अपने मोबाइल नंबर को रजिस्टर्ड करके उस पर एक ओटीपी आया था, वही आपको यहाँ पर रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर में मिलेगा। तो गाइस मोबाइल नंबर को चेक कर लेने के बाद अब अगर आप नीचे में देखोगे तो यहाँ पर नेक्स्ट का ऑप्शन है, फिर आपको यहाँ पर नेक्स्ट का ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। क्लिक करते हैं यहाँ पर आपको सामने एक न्यू पेज ओपन होकर आ जाएगा। इस पेज में आपको अपना पिक्चर अपलोड कर लेना है। तो गाइस पिक्चर अपलोड करने के लिए आपको अपलोड पिक्चर वाले ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। तो गाइस अपलोड पिक्चर वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं आपके सामने दो ऑप्शन खुलकर आएंगे। इन दो ऑप्शन में से आप जहाँ से भी अपना फोटो को अपलोड करना चाहते हैं आप वहाँ से अपलोड कर सकते हो। तो गाइस फोटो अपलोड करने के बाद अब आपको नीचे में दिया हुआ नेक्स्ट ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। क्लिक करते हैं आपके सामने एक न्यू पेज ओपन होकर आ जाएगा। इस पेज में आपसे आपका address प्रूफ मांगा जाएगा, मतलब कि आपने जो भी address अभी डाला है, जो आप जहाँ पर आप गए हो वहाँ का जो address प्रूफ है यहाँ पर आपको वो डाल लेना है। तो गाइज address प्रूफ डालने के लिए आपको टाइप ऑफ डॉक्यूमेंट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करते हैं आपके सामने कुछ एक ऐसा लिस्ट ओपन होकर आ जाएगा, जहाँ पर सबसे फर्स्ट में है इंडियन पासपोर्ट, दूसरा है वाटर बिल, तीसरा है इलेक्ट्रिसिटी बिल, चौथा है गैस कनेक्शन बिल। इसी तरीके से आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। इन सारे डॉक्यूमेंट में से आपके पास जो भी डॉक्यूमेंट उपलब्ध है आप उन डॉक्यूमेंट को सेलेक्ट कर सकते हो। तो गाइज हमारे पास अभी इलेक्ट्रिसिटी बिल उपलब्ध है तो हम इलेक्ट्रिसिटी बिल वाले ऑप्शन पर क्लिक कर लेते हैं। तो गाइज डॉक्यूमेंट सेलेक्ट कर लेने के बाद अब आपको नीचे में एक अपलोड का ऑप्शन दिया हुआ है। यहाँ पर आपको अपने डॉक्यूमेंट को अपलोड करना है। जो भी आपने डॉक्यूमेंट ऊपर में सेलेक्ट किया है वो डॉक्यूमेंट का फोटो आपको यहाँ पर अपलोड कर लेना है। तो गाइस डॉक्यूमेंट को अपलोड करने के लिए आपको अपलोड वाले ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है।
क्लिक करते हैं आपके सामने दो ऑप्शन खुलकर आएंगे। सबसे फर्स्ट है कैमरा, दूसरा है गैलरी। इन दो ऑप्शन में से आप जहां से भी अपने डॉक्यूमेंट को अटैच करना चाहते हो आप वहां से अपना डॉक्यूमेंट को आप अटैच कर सकते हो। तो गाइस डॉक्यूमेंट अपलोड करने के बाद अगर आप नीचे में देखोगे तो आपने जो भी डॉक्यूमेंट आपने अपलोड किया है वो आपको नीचे में अटैच किया हुआ मिल जाएगा। तो गाइस डॉक्यूमेंट अपलोड करने के बाद अब आपको नीचे में दिया हुआ नेक्स्ट बटन पर क्लिक कर लेना है। क्लिक करते हैं आपके सामने एक न्यू पेज ओपन होकर आ जाएगा। यहाँ पर लिखा हुआ है जनरल डिक्लेरेशन। यहाँ पर अब आपको अगर नीचे में देखिएगा तो यहाँ पर आपका जो नाम है वो आपको नेम ऑफ एप्लीकेंट में पहले से डाला हुआ मिलेगा। अब आपको नीचे में दिया हुआ प्लेस को डाल लेना है। तो गाइस प्लेस डालने के बाद अब अगर आप नीचे में देखोगे तो यहाँ पर एक डन का ऑप्शन है, उस डन के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करते हैं आपके सामने एक न्यू पेज ओपन होकर आ जाएगा। तो गाइस न्यू पेज ओपन होने के बाद यहाँ पर आप देखोगे कि आपने जो भी अपना address बदल के डाला है, जो भी एंट्रीज आपने डाली है वो सारे एंट्रीज यहाँ पर आपको शो किए जाएंगे। इन सारे एंट्रीज को आपको अच्छी तरीके से देख लेना है कि कहीं कोई गड़बड़ तो नहीं है। अगर कोई गड़बड़ है तो ऊपर में एक कट का ऑप्शन दिया हुआ है, वहाँ से आपको कट करके अपने जो भी गलत एंट्रीज है उनको आपको एडिट कर लेना है। अगर कोई भी गलती नहीं है तो आपको अगर नीचे में देखोगे तो यहाँ पर एक कन्फर्म का ऑप्शन है, उस कन्फर्म वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर लेना है। तो गाइस कंफर्म वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं आपके सामने एक न्यू पेज ओपन होकर आ जाएगा। गाइस इस पेज में आपको देखने को मिलेगा, यहाँ पर लिखा हुआ है thank you your application has been submitted successfully on date इतना एंड योर रेफरेंस आईडी इज इतना। इसका मतलब ये है कि आपका जो एप्लीकेशन आपने जो अभी सबमिट किया है वो सक्सेसफुली सबमिट हो चुका है और आपका जो रेफरेंस आईडी है वो इतना है। इस रेफरेंस आईडी को आपको सेव करके रख लेना है ताकि आपको आगे फ्यूचर में मदद कर सके। गाइस इस रेफरेंस आईडी की मदद से हम अपने एप्लीकेशन का स्टेटस भी चेक कर सकते हैं। तो चलिए गाइस अब मैं आपको बताता हूँ कि आप अपने रेफरेंस आईडी की मदद से कैसे अपने स्टेटस को चेक कर सकते हो। तो गाइस स्टेटस चेक करने के लिए आपको voter हेल्पलाइन वाले ऐप के होम पेज पर आना है। होम पेज पर आने के बाद अगर आप नीचे में देखोगे लेफ्ट राइट कॉर्नर में तो यहाँ पर दिया हुआ है एक एक्सप्लोर का, जहाँ पर तीन लाइन बने हुए हैं। उन तीन लाइन वाले ऑप्शन को आपको टिक कर लेना है। क्लिक करते हैं आपके सामने बहुत सारे ऑप्शन खुलकर आ जाएंगे, जहाँ पर आपको नीचे में एक ऑप्शन दिख रहा होगा स्टेटस ऑफ एप्लीकेशन करके, उस ऑप्शन को आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करते हैं आपके सामने यहाँ पर देखिए दिया हुआ है एंटर रेफरेंस आईडी। आपका जो भी रेफरेंस आईडी है आपको यहाँ पर वो रेफरेंस आईडी को डाल लेना है। तो गाइज रेफरेंस आईडी डालने के बाद फिर आपको ट्रैक स्टेटस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप ट्रैक स्टेटस वाले ऑप्शन पर क्लिक करोगे आपका जो भी स्टेटस है वो आपको शो हो जाएगा। जैसे कि सबसे पहला है ये सबमिटेड, दूसरा है बीएलओ अपॉइंटेड, तीसरा है फील्ड वेरिफिकेशन और चौथा है एक्सेप्टेड या फिर रिजेक्टेड। सबसे पहले ये सबमिट हो चुका है अभी, उसके बाद यहाँ पर बीएलओ अपॉइंट होगा, उसके बाद फील्ड वेरिफिकेशन होगा, उसके बाद एक्सेप्ट या फिर रिजेक्ट होगा। तो गाइज इन सारे प्रोसेस के बाद आपका जो voter आईडी कार्ड है वो आपके घर पर पोस्ट के जरिए पहुंचा दिया जाएगा। तो गाइज इसी तरीके से आप अपने voter आईडी कार्ड में address change कर सकते हो।